Hello guys, so welcome to the next lecture. Last lecture अगर आपको याद है तो हम लोगों ने डबली linked list कंप्लीट किया था, है ना। हमने सिंगल linked list की बात की, सिंगल linked list के ड्रॉबैक को डिस्कस किया, ठीक है। फिर हमने डबली linked list की बात की, ठीक है। डबली linked list में हमने क्रिएशन देखा था, डबली linked list में हमने insertion, deletion, how to traverse in doubly link list from forward direction, how to traverse in doubly link list in reverse direction, ये सारे कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस करे। लेकिन अब यहाँ पर हम डबली linked list के भी एक ड्रॉबैक की बात करते हैं। हालांकि ये कॉन्सेप्ट सिंगल linked list में भी इंप्लीमेंट हो सकता है, हम इसको डबली linked list में इंप्लीमेंट कर रहे हैं। अब देखिए, जब मैं डबली linked list बना रहा हूं तो अब यहां पर क्वेश्चन ये आता है, देखिए आप इंप्लीमेंटेशन हमने सारे समझ लिए, हमने अरे फॉर्मेट इंप्लीमेंटेशन भी समझ लिया कि अरे बना के स्टैक इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा, क्यू बना के इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा, ठीक है, स्टैक इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा, linked list इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा। अब यहां पर अब इसके आगे की स्टेप में अब हम बात करेंगे how to make your traversing more easy. मतलब आप और ऐसा क्या अप्लाई करें अपनी लिस्ट में कि आपकी ट्रेवर्सिंग थोड़ी सी फास्ट हो जाए, आपका ट्रैवलिंग टाइम कम हो जाए, ठीक है। मैं ट्रैवलिंग टाइम मतलब गोवा जाने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं linked list ट्रेवर्सिंग की बात कर रहा हूं। तो आप देखिए, अगर मैं इस डबली linked list को थोड़ा सा ध्यान से देखूं ताकि आपको यह समझ में आ जाए कि why we should go for a new link list. मतलब अब नई linked list कोई नहीं बनने वाली, linked list या तो सिंगल होगी या डबली होगी। अब इसी को और इफिशिएंट वे में कैसे बनाई जाए, कैसे इसमें मेमोरी इफिशिएंसी को हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कैसे इसमें हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को डिक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप समझिए, जो हमने लास्ट टाइम देखी थी डबली linked list, क्या थी हमारी डबली linked list? ये हमारा डेटा एलिमेंट है 100, 200, this 1019 is here, मतलब बोथ द वे कनेक्शन कर रहा हूं मैं। This 1176 and this is null and this node is null, है ना। हमने डबली linked list क्या बोली थी? A list in which every node is consist of three part, left address, right address and data, ठीक है। तो अब इस डबली linked list को लेके हमने सारे ऑपरेशंस लास्ट वीडियो में देख लिए थे, ठीक है, कि हमने how to insert the element in this list, how to insert in middle, how to insert in last, how to insert in first, how to delete the node from this list, ठीक है। ट्रैवर्सिंग कैसे करना है, हमने इस डबली linked list के जिस एडवांटेज के लिए डबली linked list पड़ी थी वो ट्रैवर्सिंग भी हमने देखी थी। फॉरवर्ड direction में ट्रैवर्सिंग कैसे करना है, रिवर्स direction में ट्रैवर्सिंग कैसे करना है, लास्ट वीडियो में आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, राइट। मतलब पूरी डबली linked list कंप्लीटली आपको लास्ट वीडियो में मिल जाएगी। लेकिन अब यहां पर अगर हम बात करें तो थोड़ा सा आप ये चीज समझिए, कि अब इस डबली Linked List को और इफिशिएंट वे में ट्रैवर्सिंग के लिए हम कैसे यूज कर सकते हैं, है ना। तो जरा लिस्ट पे अगर आप ध्यान दें तो यहां पर आप देखिए हर नोड बिजी है किसी न किसी काम के लिए। इसको बड़ी सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूं मैं, हर नोड बिजी है किसी न किसी काम के लिए। ये नोड डेटा भी एड्रेस, डेटा और एड्रेस दोनों कंसिस्ट करके रख रहा है, ये नोड डेटा और एड्रेस दोनों कंसिस्ट करके रख रहा है, दोनों नोड के, है ना, previous next, this node consist and address of previous as well as next. लेकिन अगर देखें तो फर्स्ट और लास्ट नोड जो है ये थोड़ी से कम मेहनत कर रहे हैं बजाय बाकी नोड के। कैसे, आप देखिए, फर्स्ट नोड का लेफ्ट एड्रेस कोई काम नहीं कर रहा है और राइट लास्ट नोड का राइट एड्रेस कौन काम नहीं, कोई काम नहीं कर रहा है, इनके पास नल है, राइट। तो ये सोचा गया कि क्यों ना इनको भी यूटिलाइज किया जाए, और अगर मैं इनको यूटिलाइज कर लूंगा तो हो सकता है शायद मेरी ट्रैवर्सिंग और इजी हो सकती है, ठीक है। तो अब इनको यूटिलाइज करके क्या फायदा मिलेगा हमें और इनको यूटिलाइज कैसे करेंगे हम, तो देखिए सिंपली हम क्या करते हैं, मतलब हम इन, इस नोट को बोलते हैं बॉस आप भी टोटल फ्री मत रहो, आपके भी एड्रेसेस को बोलो कुछ ना कुछ इंगेज रहे। नल लेके आप मेमोरी तो आप अलोकेट कर रहे हो, लेकिन डेटा तो है ही आपके पास नल है, that means you are not, आप हैं लेकिन आप कोई काम के नहीं है। इसका राइट एड्रेस मेरे लिए कोई काम का नहीं है अभी, इसका लेफ्ट एड्रेस मेरे लिए कोई काम का नहीं है, क्योंकि ये मेमोरी एलोकेट है, मेमोरी में है लेकिन नल वैल्यू लेके बैठे हुए हैं। तो क्यों ना इनको यूटिलाइज किया जाए। कैसे यूटिलाइज किया जाए, हम ये बोलते हैं हम सबसे पहले नोड को एड्रेस दे देते हैं सबसे लास्ट नोड का, है ना। मतलब मान लो ये पॉइंटर एल एड है, ये पॉइंटर आर एड है, पहले नोड पे लिख रहा हूं, बाकी सब में आपको पता है कि पॉइंटर एल एड आर एड सबके पास है। तो हमने क्या बोला, पहले नोड का जो लेफ्ट एड्रेस है इसको मैं एड्रेस दे देता हूं सबसे लास्ट नोड का, राइट। मतलब ये यहां पे बैठेगा और इसको पॉइंट करेगा। और जो सबसे लास्ट नोड का राइट एड्रेस है, है ना, इसके पास जो आर एड है, इस आर एड को मैं एड्रेस दे देता हूं फर्स्ट नोड का, and that is two triple one. मतलब ये यहां पे बैठेगा और इसको पॉइंट करेगा। तो लिस्ट तो ये अभी भी है, but now this list is called circular doubly linked list. तो जो हमारा अब नेक्स्ट टॉपिक है वो है सर्कुलर डबली Linked List. कि सर्कुलर डबली Linked List के क्या Advantages हैं, सर्कुलर डबली Linked List क्यों बनाई जा रही है। तो आप देखो सर्कुलर डबली Linked List अगर है, मतलब सर्कुलर डबली Linked List की हम डेफिनेशन क्या बोलेंगे, same, a linked list in which every node is consist of three part, left address, data and right address. But in circular doubly linked list there is no node who contain null pointer. एक भी नोड ऐसा नहीं होगा जिसमें नल वैल्यू होगी। सी दिस वन, यहां हर नोड अब इंगेज्ड है किसी न किसी पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करने के लिए। तो डबली Linked List को हम कैसे डिफाइन करते हैं, in this list first node is always at start position, And the left address part of first node consist an address of previous node and right address part of last node consist an address of first node. So that my traversing would be more easy. जैसे आप देखो डबली लिंक लिस्ट या सिंगल लिंक लिस्ट में जब आपको एक पहले नोड को, याद है आपको, जब पहले नोड को आपको लास्ट पोजीशन पे रोकना है तो हम पूरा का पूरे नोड ट्रेवर्स करके वहां तक जा रहे हैं। तो चलिए अभी तो ये पांच नोड की लिस्ट है, सपोज इमेजिन करो अगर यही लिस्ट 50,000 एलिमेंट की है तो पहले नोड से लास्ट नोड पर पहुंचने के लिए मुझे 49,000 ऑफ नोड को क्रॉस करना है, which takes the time. Time लेगा ना, क्योंकि हमने क्या लिखा था, temp equal to temp of R eight, temp equal to temp of R eight, temp equal to temp of R eight, फिर जाके टेम्प आपका लास्ट नोड पे रुका। लेकिन यही अगर सर्कुलर डबली लिंक लिस्ट है तो आप देखो एडवांटेज क्या मिलेगा। यदि मेरा टेम्प पहले नोड पे है और यदि इसको मुझे लास्ट नोड पे लेके जाना है तो with the single line temp equal to temp of L eight, temp equals to temp of L eight and my temporary pointer moves to the last position. तो क्योंकि ये जो फर्स्ट नोड है, इस फर्स्ट नोड का लेफ्ट एड्रेस क्या है, 1018, which is an address of last node. तो इस एक लाइन से मेरा टेम्परेरी पॉइंटर लास्ट में आ जाएगा। यदि मान लो मेरा टेम्परेरी पॉइंटर लास्ट पोजीशन पे है, ठीक है, और मुझे उसको लास्ट से फर्स्ट पोजीशन पे लाना है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, I am simply write temp equals to temp of R eight, temp equals to temp of R8. So now my temporary pointer moves to the first node. So that is what an advantage of this circular linked list, circular doubly linked list. ये हम सिंगल लिंक लिस्ट में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, बट मैं इसको डबली में कर रहा हूं <clears throat> क्योंकि मोस्ट ऑफ द, uh, जो सॉफ्टवेयर, uh, बिल्डअप होते हैं वो डबली लिंक लिस्ट को ज्यादा यूज करते हैं। तो जब आपका background data structure doubly link list है तो और अगर उसमें आपने सर्कुलर फॉर्म कर दिया, so it is more easy to move your pointer to this. आपके लिए बड़ा इजी रहेगा कि आप एक पॉइंटर को आसानी से लास्ट पे मूव कर सकते हैं, लास्ट पॉइंटर को बड़े इजीली फर्स्ट पे मूव कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पे अब थोड़ा सा प्रोग्रामिंग थॉट प्रोसेस हमारा चेंज होगा। अब वो कैसे चेंज होगा, क्योंकि अभी तक हमने सिंगल लिंक लिस्ट देखा, हमने डबली लिंक लिस्ट देखा, तो हमें यह पता है कि हमें फर्स्ट नोड से तब तक ट्रेवर्सिंग करना है जब तक हम ऐसे नोड पे नहीं पहुंच जाते हैं जो नल पॉइंटर कंसिस्ट कर रहा है, राइट। लेकिन मतलब सिंपल सी बात है ना, हमारी सिंगल लिंक लिस्ट और डबली लिंक लिस्ट में लास्ट नोड का एड्रेस नल था, सिंगल लिंक लिस्ट में एक ही एड्रेस था वो नल था, डबली लिंक लिस्ट में राइट एड्रेस नल था। Got my point? तो अब यहां पर प्रॉब्लम यह है कि सर अगर मान लो मुझे इस ट्री में ट्रेवर्सिंग करना है तो मैं कहां से कहां शुरू करूंगा। तो यहां पर हम क्या बोलेंगे, हम स्टार्ट से शुरू करेंगे और वापस स्टार्ट पे ही आएंगे।
Got my point? अगर मान लो इस ट्री में आपको ट्रेवर्सिंग करना है तो आपके पास नल तो है ही नहीं ना, तो आप क्या करोगे, आप स्टार्ट से एक पॉइंटर को ट्रेवर्सिंग शुरू करोगे और वापस घूम के कहां पर आओगे, स्टार्ट पे। अब ये प्रोग्रामिंग में कैसे होगा, तो अभी हम इसकी कोडिंग देखेंगे। मतलब अब हमें फिर से एक बार डबली Linked List के बेसिक ऑपरेशंस की बात करना है। कौन कौन से, create, insert, insert in all this three position, insert first, insert middle, insert last, ठीक है। मतलब तीनों पोजीशन पे हम देखेंगे इंसर्ट फर्स्ट कैसे होगा, इंसर्ट मिडिल कैसे होगा, इंसर्ट लास्ट कैसे होगा, ठीक है। सिमिलरली डिलीट एंड डिस्प्ले, जिसको हम ट्रेवर्सिंग भी बोलते हैं। तो ये हमारी डबली Linked List के अब हम सारे के सारे ऑपरेशन देखने वाले हैं। लेकिन आपको पहले ये समझ में आए कि why we should go for a circular doubly linked list, है ना, क्योंकि सर्कुलर डबली Linked List का जो सबसे बेस्ट एडवांटेज है वो ये है कि your, your first node is connected with the last node. आपका पहला नोड लास्ट नोड से कनेक्ट है, तो यदि आपका फर्स्ट नोड लास्ट नोड से कनेक्ट है, दैट मींस आप इजीली अपने पॉइंटर को फर्स्ट से लास्ट पे मूव कर सकते हैं, लास्ट से फर्स्ट पे मूव कर सकते हैं। So that traversing is more easy, time complexity अपने आप रिड्यूस होगी। ओके, तो अब हम वन बाय वन देखिए, अब इसमें भी सारे ऑपरेशन डबली Linked List के ही हैं, केवल कोडिंग चेंज होना है। और इसमें भी आप ध्यान से समझना, बहुत सी कोडिंग तो कॉमन ही रहेगी। जैसे दो फंक्शन तो हम दोबारा रिपीट ही नहीं करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने डबली Linked List पढ़ा है तो डबली Linked List में हमने इंसर्शन तीन पोजीशन पे किया था, insert first, insert middle, insert last, ठीक है। डबली सर्कुलर में भी यही तीन ऑपरेशन हम परफॉर्म करेंगे, insert first, insert middle, insert last. लेकिन इंसर्ट मिडिल तो वही है ना बेटा। आप इस सर्कुलर को आप देखो तो मिडिल नोड को क्या फर्क पड़ रहा है। हाँ, ये जरूर है कि अगर मैं फर्स्ट पोजीशन पे नया नोड इंसर्ट करूंगा तो मुझे कोडिंग चेंज करना पड़ेगी, यदि मैं लास्ट पोजीशन पे नया नोड इंसर्ट करूंगा तो मुझे कोडिंग चेंज करना पड़ेगी, लेकिन अगर मैं मिडिल पोजीशन पे नया नोड इंसर्ट कर रहा हूं तो इसका सर्कल से तो कोई लेना देना ही नहीं है ना। तो इसका मतलब है जो हमारी डबली Linked List का इंसर्ट मिडिल था वही हमारी सर्कुलर डबली Linked List का भी इंसर्ट मिडिल होगा। जो हमारी डबली Linked List का डिलीट मिडिल था वही हमारी सर्कुलर डबली Linked List का भी डिलीट मिडिल होगा। तो यहां जो फंक्शंस नए बनेंगे वो क्रिएट बनेगा, इंसर्ट फर्स्ट बनेगा, इंसर्ट लास्ट बनेगा, डिलीट फर्स्ट बनेगा, डिलीट लास्ट बनेगा और डिस्प्ले बनेगा। डिलीट मिडिल और insert middle is same as the doubly linked list. आप लास्ट वीडियो में जाके देख सकते हैं डबली Linked List के इंसर्ट मिडिल और delete middle functions. Got my point?